नमस्कार, आप देख रहे हैं Naman Satya News और मैं हूं आपके साथ राहुल शुक्ला। कोई भी व्यक्ति किस हद तक झूठ बोल सकता है, झूठ बोलने की भी एक सीमा होती है, लेकिन जिस तरीके से कल राज्यसभा में केंद्र सरकार के राज्य मंत्री ने जो बयान दिया वो बेहद हैरान करता है और इससे पता लगता है कि आखिरकार सरकार किस हद तक झूठ बोल सकती है। राज्य मंत्री की तरफ से जो बयान दिया गया और उसके बाद हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर विभाग की तरफ से जो स्टेटमेंट जारी किया वो बेहद हैरान कर रहा है। कहा गया है कि देश में कोरोना काल की दूसरी लहर के दौरान किसी भी व्यक्ति की मौत ऑक्सीजन किल्लत से नहीं हुई, लेकिन Naman Satya News को किसी भी प्रामाणिकता की जरूरत नहीं है। Naman Satya News लगातार कोरोना काल की दूसरी लहर के दौरान खबरों को कवरेज कर रहा था और ऐसे में Naman Satya News के कर्मचारी की मां बीमार हो गई और उसके बाद लगातार Naman Satya News उस खबरों को लेकर भी उत्तर प्रदेश के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश के जो हर जिले में जिलाधिकारी बैठे हैं उनसे संबंधित लोगों से ऑक्सीजन को लेकर गुहार लगाता रहा, लेकिन सभी ने हाथ खड़े कर दिए। 28 अप्रैल का Naman Satya News का ये ट्वीट देखिए और उसके बाद आप ही तय कीजिए कि जिस तरीके से केंद्र सरकार का राज्यसभा में बयान आया वो वाकई सही है या फिर केंद्र सरकार सभी सीमाओं को लांघ चुकी है। इस ट्वीट को देखिए पहले, फिर बात करते हैं। 28 अप्रैल को Naman Satya News की तरफ से ट्वीट किया गया था और इसमें लिखा था, कोरोना से यूपी त्राहिमाम कर रहा है, अस्पतालों की व्यवस्था इंतजाम पर झूठ बोल रहे हैं योगी आदित्यनाथ। गाजियाबाद नोएडा में सुबह से ऑक्सीजन के लिए तड़प रहा परिवार, डॉक्टर महेश शर्मा लगातार दो दिन से फोन नहीं उठा रहे, डीएम गौतम बुद्ध नगर ने हाथ खड़े कर दिए। उसके बाद Naman Satya News की तरफ से दूसरा ट्वीट फिर किया गया, वो भी 28 अप्रैल को ही था। क्या कुछ था उस ट्वीट में वो भी देख लीजिए। दूसरे ट्वीट में लिखा गया था कि मोदीनगर विधायक मंजू सिवेज के अस्पताल में भी नहीं मिल रही ऑक्सीजन, सीएमएस गोविंदपुरी ने भी हाथ खड़े किए, गाजियाबाद डीएम ने मीटिंग का बनाया बहाना, दर बदर मरीज को लेकर भटक रहा परिवार, शाम तक चली जाएगी जान, पीड़ित का नंबर भी साझा किया गया था। Naman Satya News की तरफ से 28 अप्रैल को दो ट्वीट किए गए थे। ऑक्सीजन को लेकर राज्य सरकार से मदद मांगी गई थी, लेकिन उस तरफ से ना तो पीड़ित परिवार को कोई मदद मिल सकी थी और ना ही किसी भी अधिकारी की तरफ से आ, कोई फोन या किसी तरीके का कोई मदद का आश्वासन दिया गया था, जिसको लेकर 29 अप्रैल को Naman Satya News ने फिर से एक ट्वीट किया था। क्या था वो ट्वीट, ये भी देख लीजिए। ट्वीट में लिखा था, कल से हम गाजियाबाद के दुखिया परिवार की खबर योगी आदित्यनाथ तक पहुंचा रहे हैं। सरकार में बैठे हुक्मरान सुनने को तैयार नहीं हैं, पीड़ित मौत के दरवाजे पर खड़ा है और डीएम गाजियाबाद फोन नहीं उठा रहे। Naman Satya News के 29 अप्रैल के ट्वीट के बाद ना तो योगी सरकार की तरफ से कोई मदद की गई, ना ही किसी अधिकारी की तरफ से मदद का आश्वासन दिया गया। उसके बाद खुद मेरे ट्विटर हैंडल से, यानी कि राहुल शुक्ला के ट्विटर हैंडल से 4 मई को उसी पीड़ित परिवार के मरीज की मौत की पुष्टि की गई थी, जिसमें मैंने खुद ने लिखा था कि सरकार के निकम्मेपन के चलते मेरे दोस्त की माताजी का निधन हो गया और इन सभी के मौत के जिम्मेदार वो तमाम अधिकारी थे जिनको लगातार मैं खुद फोन कर रहा था। डॉक्टर महेश शर्मा को मैंने लगातार फोन किए थे, लेकिन किसी ने फोन नहीं उठाया और जिन्होंने फोन भी उठाया उन्होंने फोन उठाने के बाद मीटिंग का बहाना बना लिया और या तो बोल दिया साफ तौर पर कि उनके पास ऑक्सीजन नहीं है। बहरहाल अब आपको एक रिपोर्ट और दिखाता हूं, ये रिपोर्ट देख लीजिए, क्योंकि जिस तरीके से केंद्र सरकार के राज्य मंत्री ने राज्यसभा में बयान दिया कि ऑक्सीजन किल्लत से मौत नहीं हुई, ये आप सुन लीजिए। ये सड़क परिवहन केंद्रीय मंत्री हैं नितिन गडकरी, इनका खुद का बयान है। इन्होंने 27 अप्रैल को नागपुर में एक कोविड सेंटर का उद्घाटन किया और उस दौरान क्या किया, क्या कहा था, इस वीडियो को आप देखिए और लगाइए अंदाजा कि क्या केंद्र सरकार की जो राज्य मंत्री हैं जिन्होंने राज्यसभा में बयान दिया, ये वाकई सही कह रही हैं। देखिए वीडियो।
कोविड में इस समय हमारे देश में अनेक लोगों को ऑक्सीजन के कमी के कारण अपनी जान गंवानी पड़ी।
ये वीडियो आपने देखा, इसमें नितिन गडकरी जो केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि ऑक्सीजन की किल्लत की वजह से देश में लोगों की मौत हो रही है और सरकार अपने काम में सुधार लाने की लगातार कोशिश कर रही है। बहरहाल 5 मई को प्रयागराज हाईकोर्ट ने योगी सरकार को फटकार लगाई थी और कहा था कि आखिरकार राज्य सरकार क्या कर रही है। जिस तरीके से ऑक्सीजन किल्लत की वजह से प्रदेश में लोगों की मौत हो रही है, ये किसी नरसंहार से कम नहीं है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसे कई मीडिया रिपोर्ट्स कह रही हैं। अब इन मीडिया रिपोर्ट्स पर भी नजर डाल लीजिए। तो ये वो मीडिया रिपोर्ट्स है जब प्रयागराज हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को लताड़ लगाई थी और कहा था कि ऑक्सीजन की कमी से मरीजों की मौत हो रही है और ये नरसंहार से कम नहीं है। इसके साथ ही आपको देश के अन्य अलग-अलग राज्यों के स्थिति के बारे में भी मैं आपको दिखाता हूं। पहले चलते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में मीडिया रिपोर्ट्स में जिस तरीके से ऑक्सीजन की किल्लत को लेकर लोगों के मौत की बात कही गई, वो भी बेहद हैरान करती है। देखिए इन रिपोर्ट्स को। कोरोना काल की दूसरी लहर के दौरान जिस तरीके से ऑक्सीजन की किल्लत की बात सामने आ रही थी, ऐसे में लगातार मीडिया कवरेज कर रहा था और उसके बाद ये मीडिया रिपोर्ट्स पर एक नजर डालिए, क्योंकि ये मीडिया रिपोर्ट्स इस बात को दर्शाता है कि आखिरकार जिस तरीके से केंद्र सरकार का राज्य सरकार में बयान दिया गया कि ऑक्सीजन की किल्लत से कोई मौत नहीं हुई, ये सभी मीडिया रिपोर्ट्स ये दर्शाती है कि केंद्र सरकार झूठ बोल रही है। अब आपने मध्य प्रदेश की भी इस रिपोर्ट को देखा और इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि क्या केंद्र सरकार जिस तरीके से राज्यसभा में बयान दे रही है, जिस तरीके से हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की तरफ से जो स्टेटमेंट जारी किया गया, क्या ये सभी सही हैं? क्या झूठ बोलने की भी कोई सीमा होती है या बिल्कुल झूठ बोलने की सभी सीमाओं को सरकार पार कर चुकी है? बहरहाल हमने आपको दिखाया क्योंकि हमें किसी प्रमाणिकता की जरूरत नहीं थी। हम खुद ऑक्सीजन की किल्लत के शिकार हुए थे, हम खुद ऑक्सीजन की लगातार राज्य सरकारों से मांग कर रहे थे, बावजूद इसके हमारा जो पेशेंट था उसको बचाया नहीं जा सका था। तो ऐसे में इस बेहयाई के साथ इस तरीके से स्टेटमेंट जारी करना कितना सही है, ये अब देश की जनता को तय करना है। बहरहाल हमें दीजिए इजाजत, अब फिर मिलेंगे किसी अगले नए मुद्दे के साथ और फिर से अपनी बात को बेबाक तरीके से आपके बीच रखेंगे। धन्यवाद।